सड़क हादसे में एक ही गाउं के दो यूवकों की दलदनाक मौत तस्वीरों में जो आप देख रहे हैं ये परिवार है अमन और हसन का जिन्होंने आज अलविदा के रोज दुनिया से अलविदा कह दिया और परिवार की इद भी सूनी करके दुनिया से चले गए जिला बरेले के थानक छेतर नवाब गंज के गाउं हर दुआ कि फायत उल्ला के रहने वाले दो यूवकों की एक चड़क हादसे में दौदनाक मौत हो गई बताते चलें आज सुबह गाउं के ही अमन और हसन जो की दोनों परोसी हैं किसी काम से हाफिस गंज जा रहे थे रास्ते में तेज रफतार से आ रही पिकप गाड़ी ने दोनों यूवकों को टक कर मार दी जिसमें हसन की मौके पर ही मौत हो गई जबकि अमन ने अस्पताल ले जाते समय रास्ते में दम तोड़ दिया दोनों यूवकों की मौत के खबर सुनकर गाउं में सननाटा पसर हुआ है और परिवार के लोगों पर मुसीबत का पहाड तूट पड़ा है परिजनों का रोरो कर बुरा हाल है नवाब गन से रियास गुड़ू अंसारी की रिपोर्ट याँ मैं गारम याँ मैं गारम याँ मेरी दाव मणाया हुआ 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 है जानना चाहेंगे जो मिर्ट तक लगा है या प्रगठा में यह कहां जा रहा था यह बच्चे दोनों हाफिसके जा रहा है थे अच्छा क्या नाम था इनका एक लड़के का नाम है छोटे वाले का अमन और इसका नाम है हसन कितनी उमर रही हो गी अमन की उमर जो है करीब 16 साल ह है और हजसन की उमर जो है बहुत हरा साल ही जा रहे हैं यह कुस कांसरी से ये यह कुस्त दुकान की सौधा लेने के लिए जा रहे थैं नरसरी से उल्ला के लिए जो अंदरला है बाईपास उस से थोड़े से बढ़ने मोड पे हुआ है इनका दूनों का लड़का है जो कि ऑ्मे है बालिद यह वह गज़वा है यह एक लड़की हमारे गाउं में पागल है वो गई है वी माग तो वो ऐसी सुबह सुबह घर में जहां ता हुज जाती ही आके तो यह बच्चों के बज़े से उतर जहीं थी चौकी पैसे अपने चार पाइब पैसे तो यह गिर्ख पड़ी इनका पैर इसलिए टूगा गया पर आप कर दो किसी से फ्र्च बिर्ख तो यह बतारा चोटांती हमने तूभी देखा तो है नहीं है कर दो में जएक अ पान लेने के लिए तो किस चीज से हाथसा हुआ है यह बता रहा है छोटा हाती हमने तभी देखा तो है नहीं तो मौके पर ही मौत हो गई अपर होस्पिटल पर जा देखा है मतलब एक की तो होगी तुमा ता मोके पर एक की राश्ताम हो गई तो यह लड़का बड़ा था या क्या नाम पर होगी अमन अच्छा तो इसके पिता का नाम क्या है मुंताज मुंताज